झारखंड के साहिबगंज में श्रद्धा वाकर मामले की तरह एक और दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। 25 साल के दिलदार अंसारी ने पत्नी रिबिका पहाड़िन के 50 से ज्यादा टुकड़े किए। हत्या के बाद उसके शव के इलेक्ट्रॉनिक कटर से टुकड़े किए। मामले में अभी तक पुलिस को 18 टुकड़े मिले हैं। सिर समेत दूसरे अंगों की तलाश पुलिस कर रही है। बताया जा रहा है कि आरोपी ने शव के कुछ टुकड़े घर में छिपा दिए, जबकि अन्य टुकड़े मोहल्ले के आसपास सुनसान जगहों पर फेंक दिए थे, जिसे कुत्ते नोच नोच कर खा रहे थे। जब लोगों ने कुत्तों को इंसान का मांस खाते देखा तो इसकी सूचना पुलिस को दी। इसके बाद मामले का खुलासा हुआ। डीआईजी सुदर्शन मंडल के मुताबिक रिबिका का सिर अब तक नहीं मिला है। 22 साल की रिबिका आदिम पहाड़िया जनजातीय समुदाय की थी। रिबिका साहिबगंज के डोडा पहाड़ की रहने वाली थी। दोनों ने करीब एक महीने पहले ही लव मैरिज की थी। बताया जा रहा है कि दिलदार की ये दूसरी शादी थी। इसे लेकर दिलदार के घर में रोजाना झगड़े होते थे। रिबिका और दिलदार के परिवार वालों को ये शादी मंजूर नहीं थी। रिबिका छह भाई बहनों में तीसरे नंबर पर थी। पुलिस आरोपी दिलदार अंसारी से एक तरफ जहां सख्ती से पूछताछ कर रही है, वहीं आरोपी की निशानदेही पर सबके टुकड़े बरामद कर रही है। पुलिस के मुताबिक जहां से शव मिला है वहां दिलबाग के मामा का घर है। बताया जा रहा है कि शुक्रवार को रिबिका की गला रेत कर हत्या की गई, फिर इलेक्ट्रॉनिक कटर से 50 टुकड़े किए। डीआईजी सुदर्शन मंडल ने बताया कि दिलदार की ये दिलदार की ये दूसरी शादी थी। पहली पत्नी भी साथ ही रहती थी। शादी के बाद से ही घर में झगड़ा हो रहा था, इसी वजह से महिला की हत्या कर दी गई।